नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे। और आज की क्लास में इतिहास का पहला पार्ट मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रहा हूँ और स्टेप बाय स्टेप जो है जितने भी क्वेश्चंस जो है हिस्ट्री से बनने वाले होंगे सारे क्वेश्चंस जो है मैं स्टेप बाय स्टेप में कराने वाला हूँ। सो चलिए क्लास को स्टार्ट आगे करते हैं। इसके पहले आपको हम बताना चाहेंगे कि यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बगल में बेल आइकन है इसको भी आप प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली हर एक वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो चलिए आज देखते हैं सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है यहाँ पर, और स्टेप बाय स्टेप जितने भी क्वेश्चंस जो है आपके बनेंगे सारा क्वेश्चंस मैं डिस्कस करूंगा। यहाँ पर देखेंगे कि भारत का जो इतिहास होगा, यह भारत के इतिहास की जानकारी जो है यहाँ पर चार बिंदु के माध्यम से आपको प्राप्त होती है। पहला पॉइंट आपका होगा भारत के इतिहास की जानकारी हमें जो है सबसे पहले धर्म ग्रंथ से हमें जानकारी मिलती है। इसके बाद ऐतिहासिक ग्रंथ से हमें जानकारी मिलेगी। इसके बाद विदेशियों का विवरण और पुरातत्व संबंधित साक्ष्यों से जो है इस भारतीय इतिहास के बारे में हमें जो है जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, यानी कि समझ में आ रही है, यानी कि इस हिस्ट्री को जो है इतिहास के बारे में जानकारी हमें चार पॉइंटों से प्राप्त होती है: धर्म ग्रंथ, ऐतिहासिक ग्रंथ, विदेशियों का विवरण और पुरातत्व संबंधित साक्ष्य यहाँ से आपको मिलेगा। जो कि यहाँ पर धर्म ग्रंथ में क्या है कि इसमें चार ग्रंथ आपके आ जाते हैं। धर्म ग्रंथ में जो है चार ग्रंथ होंगे। पहला ग्रंथ आपका यहाँ पर देखेंगे ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ठीक है, यानी कि जो धर्म ग्रंथ होगा यह धर्म ग्रंथ कितने टाइप्स के हैं, यहाँ पर चार भागों में इसको जो है डिवाइड किया गया है। इसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद है। और इसमें प्रत्येक जो है धर्म के बारे में, धर्म ग्रंथ के बारे में जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे सारे क्वेश्चंस कराऊंगा। यहाँ पर सबसे पहले हम जो है ऋग्वेद के बारे में देख लेते हैं। ऋग्वेद में क्या है कि पहला पॉइंट कह रहा है कि ऋग्वेद में 10 मंडल, 1028 सूक्त, 10,462 रचनाएं हैं। किसमें है? तो ऋग्वेद में है। तो क्वेश्चंस क्या आपका बनेगा एग्जाम में कि ऋग्वेद में कितने रचनाएं हैं, पहला क्वेश्चंस। यह भी पूछा जाएगा कि ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं, यह भी दूसरा क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन बन सकता है कि इसमें कितने मंडल हैं, तो आपका आंसर होगा 10 मंडल होगा। तो यहां से क्वेश्चन जो है एक नंबर का आपका बनेगा। अगला पॉइंट होगा सबसे प्राचीन वेद कौन सा है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऋग्वेद। सबसे प्राचीन वेद कौन सा होता है, तो ऋग्वेद होगा।
इसके बाद फिर अगले हम पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर है कि ऋग्वेद में इंद्र के लिए 250 तथा अग्नि के लिए 200 रचनाएं की गई हैं। यानी कि यदि हम रचनाएं की बात करते हैं तो ऋग्वेद में जो है इंद्र के लिए 250 रचनाओं, रचनाएं जो है की गई हैं और अग्नि के लिए जो है 200 रचनाएं की गई हैं आपके। ठीक है, तो पूछा जा सकता है कि ऋग्वेद में इंद्र के लिए कितने रचनाएं हैं, तो 250, अग्नि के लिए 200। ठीक है, अब इसके बाद जो है यजुर्वेद को गद और पद में लिखा गया है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। यहाँ से ऋग्वेद को जो है गद और पद दोनों में जो है क्या किया गया है, लिखा गया है। इसके बाद जो है विष्णु पुराण का संबंध किससे है? विष्णु पुराण जो है इसका संबंध किससे है? तो मौर्य वंश से है। यहाँ पर मौर्य वंश से इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है आपके आते हैं एग्जाम में। ठीक है, इसके बाद मत्स्य पुराण का संबंध किससे होगा? तो आंध्र सातवाहन से होगा। आंध्र सातवाहन से क्या होगा? मत्स्य पुराण। इसके बाद अगला होगा वायु पुराण का संबंध किससे है? तो गुप्त वंश से है। वायु पुराण का संबंध किससे है? तो गुप्त वंश से है। ठीक है, इसके बाद अगला पॉइंट होगा आपका, कह रहा है कि हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कौन सा होगा। जैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कौन सा होगा, तो आप बताएंगे, आपका आंसर होगा कथा वस्तु। ठीक है, यानी कथा वस्तु जो है हीनयान का प्रमुख जो है ग्रंथ है। ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे कि कल्प सूत्र, जो कल्प सूत्र है ये धर्म, जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास था। यानी कि प्रारंभिक इतिहास जो होगा जैन धर्म के बारे में जानकारी कौन देता है? तो जो है कल्प सूत्र देता है। तो कल्प सूत्र जो है ये आपका पूछा जाएगा कि जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कौन सा है। कई ऑप्शंस आपके दिए जाएंगे जिसमें कल्प सूत्र ऑप्शन होगा, वो आपका आंसर क्या होगा, हो जाएगा, वो सही हो रहेगा। इसके बाद अगला पॉइंट होता है कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो चाणक्य हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होगा, अर्थशास्त्र के लेखक कौन होंगे आपके यहाँ पर? तो चाणक्य होंगे। ठीक है, इसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं कि सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र हाथी गुफा में प्राप्त होती है। यहां पर देखेंगे कि जो भारतवर्ष का जो एक्सप्लेन होगा, जिसके बारे में आप जानते हैं, समझते हैं, इसके बारे में जो बताया जाता है, यह उसका जो है साक्ष्य आपको कहाँ से आपको मिलता है? तो हाथी गुफा से जो है उसको प्राप्त होती है भारतवर्ष के बारे में। ठीक है, इसके बाद जो है अगला पॉइंट होता है कि सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य, जो सती प्रथा जो थी इसके जो लिखित जो प्रमाण होंगे वो कहाँ से आपको मिले हैं? वह प्र-, प्रमाण जो है एरण अभिलेख से है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एरण अभिलेख से सती प्रथा का पहला लिखित जो है साक्ष्य यहाँ से प्राप्त हुआ है। एक नंबर आपको यहाँ से जो है मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद कुछ मैंने अभिलेख और शासक के बारे में आपको यहाँ पर दिया गया है, जो कि इससे भी रिलेटेड क्वेश्चंस आपके बनते हैं। यहाँ पर हाथी गुफा अभिलेख जो किससे, इसके शासक कौन रहे हैं आपका, तो कलिंग राज खाखले थे। इसके बाद नासिक अभिलेख का के शासक कौन है आपके, तो गौतमी बलश्री हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर जो है प्रयाग स्तंभ लेख के जो शासक है वो कौन है, समुद्र गुप्त है, ठीक है, समुद्रगुप्त, यानी कि प्रयाग स्तंभ लेख के जो है शासक कौन है, तो समुद्र गुप्त हैं। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर जो है कि सर्वप्रथम जो है सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य यवन शासकों ने किया था। यानी कि आप ऐसे इसको कह सकते हैं कि यवन यवन जो है मतलब कि सिक्कों पर लेख लिखने का जो, जो कार्य करते थे वो यवन शासकों के द्वारा किया जाता था, ठीक है। तो क्वेश्चंस कैसे पूछेगा कि जो है सिक्कों पर लेख किनके द्वारा लिखा जाता था, तो आपका आंसर क्या होगा, यवन शासक द्वारा जो है इसको लिखा जाता था, ठीक है। तो ये जो जितने भी मैंने यहाँ से जो मैंने क्वेश्चंस लिया हुआ है ये सारे क्वेश्चन जो है सेलेक्टेड क्वेश्चन है, और यहाँ से जो है क्वेश्चन जो है यहाँ से आपके 2 से 3 नंबर का क्वेश्चन जो होगा यहाँ से आपका बनेगा। और मैं आपको बता दूं कि जितने भी आपके इसके पार्ट्स हैं, जीके जीएस के जितने भी पार्ट्स हैं, तो मैंने आपका पहला पार्ट मैंने यहाँ पर स्टार्ट किया हुआ है भारत का इतिहास जो है, और इसके बाद स्टेप बाय स्टेप जो होगा हम इसके बारे में आपको हम वीडियोज आपकी आती रहेगी। यदि इसमें कोई कंफ्यूजन, यदि कोई डाउट आपका होता है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में जो है आप कमेंट कर सकते हैं। और यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को आप लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए और किसी दूसरे वीडियो में आप सभी से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।